आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे Hidayatullah National Law University यानी कि HNLU Raipur के बारे में कि आप अगर यहाँ से अपना LL.M परस्यू करना चाहते हो through the CLAT PG exam, तो यहाँ पे seat intake, placements, teaching faculty, आपके कैंपस लाइफ, आपके जितने भी बाकी कॉलेजेस हैं CLAT PG के अंदर, उनसे एक कंपैरेटिव पूरा स्टडी मैं आपको यहाँ पे दूंगा कि यहाँ पे LL.M करने के फ़ायदे क्या हैं, नुकसान क्या है, क्या आपको यहाँ से परस्यू करना चाहिए, स्पेशलाइजेशंस कौन-कौन सी है। और ये जो इन्फॉर्मेशन मैं आपको दूंगा ये है आफ्टर कंसल्टिंग विद स्टूडेंट्स जिन्हों की ने यहाँ पे ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन करा है फ्रॉम HNLU Raipur. तो ये यहाँ पे इन्फॉर्मेशन मैं काफ़ी हद तक आपको एक्यूरेट देने की कोशिश यहाँ पे करूँगा। बहुत ही बढ़िया वीडियो ये होने वाली है, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए और साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। अब बिना देर किए सबसे पहले मैं आपसे एक बात ये भी कहना चाहूँगा कि अगर आप CLAT PG 2025 एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आप हमारे कंप्लीट Self-Preparation Course में एनरोल कर सकते हैं। इस कोर्स के अंदर हम लोग ने आपको सारी चीज़ें, comprehensive study material with lectures, 50 mock papers, जहां पे आपको सारे जो CLAT PG के प्रीवियस ईयर के पैटर्न्स हैं और जो आपका दो, 2024 का एग्जाम होगा उसका पैटर्न सब मिला के आपको सारी चीज़ें मिलेंगी। आपको केस लॉज बिल्कुल रेलेवेंट सारे के सारे लैंडमार्क हो चाहे रिसेंट हो, जितने अमेंडमेंट्स हो, सारी चीज़ें एक पूरा पैकेज आपको यहाँ पे हम लोग इस कोर्स में प्रोवाइड करते हैं। और यहाँ पे हम लोग की जो पूरी टीम है ये आपके साथ यहाँ पे रहेगी हमेशा। आप मेंटोरशिप अगर चाहते हो वो भी हम लोग यहाँ पे इस कोर्स में प्रोवाइड करते हैं। डाउट सॉल्विंग थोड़ा यहाँ पे नहीं होगा इस कोर्स के अंदर। और ये अपना खुद के हिसाब से अगर आपको तैयारी करनी है कि मतलब आपको कहीं और जाने की ज़रूरत ना पड़े, आपको बढ़िया तैयारी यहाँ पे अगर करनी है CLAT PG exam की, तो आप यहाँ पे इस कोर्स में एनरोल करने का सोच सकते हैं। केवल 6499 में यहाँ पे अर्ली बर्ड ऑफर यहाँ पे इस कोर्स के अंदर हम लोग यहाँ पे लेके आए हैं। तो अगर आपका एनरोल करने का मन है आप डेफिनेटली चेकआउट यहाँ पे कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में इसको आपको मिल जाएगा। अब चलिए आगे हम लोग बात करना शुरू करते हैं HNLU Raipur के बारे में कि आप अगर इस कॉलेज में सबसे पहली बात तो अगर एडमिशन चाहते हो तो आपके मार्क्स यहाँ पे कितने होने चाहिए इस एग्जाम में, वो डिस्कस कर लेते हैं। देखो 2021 में जब पेपर हुआ था तो कट ऑफ जो थी ना वो गई थी कम, और जो स्टूडेंट्स थे उन्होंने यहाँ पे एडमिशन भी जम के लिया था, तो इस वजह से 742 के रैंक तक ही यहाँ पे वो रहा। 2022 में ये चीज़ बढ़ गई, थोड़ा सा पेपर वो हुआ, यहाँ पे जो पेपर था थोड़ा सिमिलर आया था, तो यहाँ पे ये जो चीज़ हो गई ये आपकी, अ, 1012 तक रैंक चली गई कट ऑफ की। और उसके बाद जो आपका 2023 का पेपर हुआ है उसमें जो आपका स्टूडेंट्स का यहाँ पे एडमिशन लेने का भी आप कह सकते हो क्राइटेरिया थोड़ा सा बदला है, साथ में जो एक आप कह सकते हो कि काफ़ी चीज़ें मतलब इसमें इन्वॉल्व है। आपका 1600 तक यहाँ पे गया और 1896 आपका वीकेंड राउंड जो आपका होता है ना कि 5 राउंड होने के बाद जो आपके सीट्स बचते हैं उसके लिए कॉलेज अलग से नोटिफिकेशन निकाल के एडमिशन लेता है, उसके अंदर 1896 की रैंक के अंदर यहाँ पे, यहाँ पे, आ, आपका HNLU Raipur के अंदर एडमिशन यहाँ पे हुआ है। तो मैं अगर एक आपको सेफ रैंक अगर बताऊं तो आपको अगर 100 आप यहाँ पे 1000 तक ले आते हो रैंक, आपका अच्छा खासा चांस यहाँ पे एनरोल होने का अपना HNLU में। और अगर आप मान लो 800 तक की रैंक लाते हो तो पक्का पक्का चांस यहाँ पे बन जाता है, डिपेंडिंग अपॉन कि जो कॉलेज यहाँ पे है उनका कट ऑफ यहाँ पे क्या जाता है कि पेपर किस तरीके का है उसके हिसाब से डिपेंड करता है। इसके अलावा भी अगर आप स्कोर की बात कर रहे हो तो कम से कम 45 से लेकर 55 के स्कोर में आराम से ये कॉलेज आपको मिल जाना चाहिए, कोई यहाँ पे दिक्कत नहीं है। फिर अगर हम लोग एक कंपैरेटिव स्टडी की बात करें और स्पेशलाइजेशन की बात करें तो यहाँ पे देखो ये जो आपका HNLU यहाँ पे Raipur आता है, उसको कहीं ना कहीं यहाँ पे स्टूडेंट्स कंपेयर करते हैं as a second tier college कि G N L U, R M L U, R G N L U Patiala, इन सबसे इनका यहाँ पे कंपैरिजन रहता है, इन चारों में वो रहता है। कुछ स्टूडेंट्स यहाँ पे HNLU मुंबई को भी प्रेफरेंस देते हैं because of maritime law, थोड़ा सा वहाँ पे मुंबई में जो आपका एक ये कह सकते हो आपको कनेक्शन मिलता है टू कॉर्पोरेट फर्म्स और वहाँ पे ऑफिसेज वगैरह, थोड़ा सा अच्छा यहाँ का सिस्टम यहाँ का बढ़िया है, तो उस वजह से लोग प्रेफर करते हैं। बाकी HNLU काफ़ी अच्छा कॉलेज है। और अगर आप बात करते हो स्पेशलाइजेशंस की, तो आप कॉर्पोरेट लॉ के लिए अगर मान लो स्पेशलाइजेशन चाह रहे हो तो आप इसको अपने उसके अंदर आ, कह सकते हो कि फोर्थ या फिफ्थ रैंक पर रख सकते हो, डिपेंडिंग अपॉन कि आपको एनएलएस चाहिए कि नहीं चाहिए। उसके अलावा इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स में भी सेम काम है दोनों के अंदर, और लॉ एंड टेक्नोलॉजी अगर आपको चाहिए तो उसके अंदर भी आप कर सकते हो कि उस हिसाब से देख लो कि कौन कौन से कॉलेज में वो चीज़ अवेलेबल है, ठीक है। तो ये सेकंड या थर्ड नंबर पर आप रख सकते हो उसको। तो पॉइंट इज दैट कि HNLU अगर आप आ रहे हो तो आप ये मान के चलो कि ये कॉलेज अच्छा है काफ़ी, इसमें कोई डाउट नहीं है, बट कुछ लोग डिपेंडिंग अपॉन कि उनकी जियोग्राफिकल लोकेशन क्या है, GNLU को प्रेफर करेंगे या पटियाला को प्रेफर करेंगे। आप अगर मान लो प्रेफर करते हो यहाँ पे कि आपको मान लो टॉप फाइव कॉलेज नहीं मिल पा रहे हैं, तो Raipur जाना कहीं ना कहीं एक अच्छा यहाँ पे ऑप्शन आपको रहेगा। अगर आप मान लो टीचिंग के प्रोस्पेक्टिव से सोच रहे हो कि हाँ मुझे एक अच्छी जगह से अपना LLM कंप्लीट मिल जाए और उसके बाद मैं टीचिंग लाइन में जाना चाहता हूँ, उसके लिए बढ़िया रहेगा। कॉर्पोरेट लॉ के अंदर भी यहाँ पे अगर मैं आगे अभी बात करूँगा कि प्लेसमेंट्स का क्या सिनेरियो होता है, बाकी चीज़ें यहाँ पे होती हैं। अब इसके आगे हम लोग डिस्कस कर लेते हैं यहाँ पे सीट इंटेक को कि कितनी सीटें यहाँ पे अवेलेबल हैं, किस तरीके से यहाँ पे जो वो होती है काम करती है। यहाँ पे देखिए जो शेड्यूल कास्ट है उनके लिए यहाँ पे एससी कैटेगरी के लिए चौदह सीटें रिजर्व है, शेड्यूल ट्राइब के लिए सात सीटें रिजर्व है, ओबीसी के लिए ट्वेंटी फोर सीट्स रिजर्व है और टोटल आपकी अनरिजर्व सीटें हैं फोर्टी फाइव, ठीक है। और टोटल यहाँ पे नाइन्टी यहाँ पे टोटल रह जाता है। तो जो मैंने आपका बताया था कि आपको हज़ार से लेकर आठ सौ के रैंक यहाँ पे लानी है, वो आपका आप समझ लो इन 45 सीट्स के ऊपर ये चीज़ वर्क करेगी, ये आप ध्यान रखना, ठीक है। जो 45 सीट्स है बाकी एक रिजर्व है। उसके अलावा यहाँ पे 5% सीट जो रिजर्व होंगी हर उसमें आपके स्पेशली एबल्ड पर्सन के लिए रिजर्व रहेगी, 30% सीट्स यहाँ पे विमेंस जो होती हैं उनके लिए यहाँ पे रहेंगी, और सुपर न्यूमरी और जम्मू कश्मीर स्टूडेंट्स के लिए भी यहाँ पे थोड़ा सा इस सीट्स को यहाँ पे रिजर्व करा गया है, ठीक है। तो आप कहीं ना कहीं ये चीज़ समझ सकते हो कि यहाँ पर जो नंबर ऑफ सीट्स है वो यहाँ पे काफ़ी है। साथ ही में अगर आप स्टेट रिजर्वेशन की बात करते हो तो वो चीज़ यहाँ पे हमको दिखाई नहीं पड़ती है कि आप अगर एक पर्टिकुलर डोमिसाइल लेके चल रहे हो HNLU Raipur का, तो एज सच द इन्फॉर्मेशन जो कि वेबसाइट पे मुझे अवेलेबल मिली, ये चीज़ मुझे नहीं दिखाई पड़ी कि स्टेट डोमिसाइल को यहाँ पे कोई इफेक्ट यहाँ पे आता है, ठीक है। उसके आगे हम लोग बात करते हैं कि करिकुलम किस तरीके का है। तो यहाँ पे जो आपका HNLU Raipur है उसमें दो सेमेस्टर आपके सीधे सीधे होते हैं, ठीक है। उसके अंदर जो पहला आपका सेमेस्टर होता है उसमें आपके कोर सब्जेक्ट्स ये आपके रहेंगे, उसके बाद आपके डिसर्टेशन, वाइवा और बाकी चीज़ें यहाँ पे होंगी दूसरे उसमें ये रहेगा। उसके अलावा जो स्पेशलाइजेशन थे वो आपको मैंने बताई दिए थे, corporate law, intellectual property law और लॉ ऑफ टेक्नोलॉजी, इन तीनों में से आप कुछ भी आपको लेना है आप ले सकते हो। और इसमें भी इन्होंने यही कहा है कि जो कैप होती है वो ट्वेंटी स्टूडेंट्स जो होते हैं पर उस पर स्पेशलाइजेशन के ऊपर जाएगा। मतलब कि बीस स्टूडेंट्स ने मान लो कॉर्पोरेट लॉ ले लिया तो उसके बाद जो ट्वेंटी फ़र्स्ट स्टूडेंट होगा उसको आईपीआर या फिर लॉ एंड टेक्नोलॉजी में से ही कुछ लेना पड़ेगा। वो भी डिपेंड इस चीज़ पे करता है कि जो आपके स्टूडेंट्स आए हैं मेरिट किस तरीके की बनी है। अगर मान लो जो ऊपर के मेरिट वाले स्टूडेंट्स हैं वो अगर लॉ एंड टेक्नोलॉजी लेते हैं या मान लो अगर वो कॉर्पोरेट लॉ लेते हैं तो वो भर जाएगा पहले, आईपीआर बाद में आएगा फिर, तो वो उसके हिसाब से रहता है। और ये आपका इस चीज़ पे भी डिपेंड करता है कि जो नंबर ऑफ फैकल्टी है, अगर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स मान लो केवल मान लो दो या तीन स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने कहा कि भाई हमको लॉ एंड टेक्नोलॉजी पढ़ना है, तो वहाँ पे हो सकता है कि मिनिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स नहीं हुए, इसलिए उन्होंने उस स्पेशलाइजेशन को ऑफर ही नहीं करा। उनको वो उठा के फिर या तो कॉर्पोरेट लॉ में या फिर उसको उसमें आईपीआर में ये लोग हो सकता है मर्ज कर दे, वो इनके ऊपर है, वो इनका अपना खुद का खुद का इनका प्रोसेस है, वो उनका खुद का डिसीजन है, वो कैसे उस चीज़ को करना चाहते हैं। ठीक है, यह हो गया आपका कोर्स करिकुलम, कैसे सीट्स का डिवीजन है, क्या आपका जो वो है कोर्स, क्या क्या स्पेशलिस्ट है, वो मैंने आपको बता दी। अब बात कर लेते हैं फीस स्ट्रक्चर की भी, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये फैक्ट है। अब यहाँ पर अगर आप टोटल देखोगे तो एडमिशन फीस, ट्यूशन फीस और सब कुछ मिला मिला के और यहाँ पे कॉशन मनी वगैरह आपका एक लाख साठ हज़ार रुपये आपको देना पड़ता है। और आप ये समझ लीजिए कि यहाँ पे जो पूरा ये फीस होती है ना, ये आपको एक बार में जैसे ही आप एडमिशन लेने जाओगे ना, तुरंत आपको ये लोग फीस रखा लेंगे। ये नहीं होगा कि आपको टाइम मिलेगा। बाकी वो इस पर भी डिपेंड करता है कि अगर मान लो आप थोड़ा सा मेरिटोरियस स्टूडेंट हो या फिर मान लो आपका थोड़ा सा अगर आप अपील करते हो कॉलेज से तो वो लोग आपको रिलैक्सेशन देते हैं, ऐसा नहीं आपको बस उस पर मेल करके वहाँ पे उनसे बात करनी होती है कि यार थोड़ा सा मैं अगर लेट फी पे करना चाहता हूँ या अगर ऐसा होता है कि कुछ स्पेशली यहाँ पे स्कॉलरशिप दी जाती है तो उसके लिए आपको अलग से बात करनी पड़ेगी कॉलेज के एडमिनिस्ट्रेशन से at the time of admission. ये इस तरीके से यहाँ पे होता है। ठीक है, इसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं अगली चीज़ के ऊपर कि अगर आप एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो CLAT PG और आपको इस कॉलेज के अंदर एडमिशन लेना है, तो एक बात समझो कि आपको जो आपका टाइम है वो आपको कैसे डिवाइड करना है कि ट्वेंटी परसेंट जो आपका टाइम है वो बिजनेस लॉज पे, ट्वेंटी से लेकर थर्टी परसेंट टाइम आपका क्रिमिनल लॉ पे, बिकॉज उसमें आईपीसी, आईपीसी एविडेंस और बाकी के आपके जो सब्जेक्ट्स होते हैं उससे जुड़े हुए क्वेश्चंस काफ़ी आते हैं। उसके अलावा कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ का जो पूरा पोर्शन है जिसमें कि लेबर लॉ, इन्वायरमेंट लॉ और बाकी के जो आपके सब्जेक्ट्स हैं जिनका कि इंपॉर्टेंट आप कह सकते हो उनका कोरिलेशन है विद आपका कॉन्स्टिट्यूशन, वो आपको देख के चलने। और बाकी अदर्स में मैंने यहाँ पे फैमिली, इंटरनेशनल लॉ और इसको ज्यूरिस्प्रूडेंस को डाला है, तो उसके अंदर आपको अलग से टाइम देना है। और इन सारी सब्जेक्ट्स में अगर आपको मान लो एक पर्टिकुलर मान लो क्रिमिनल लॉ आपका अच्छा है तो आप बिजनेस लॉ पर ज़्यादा ध्यान दो, अगर आपका बिजनेस अच्छा है तो फिर आप कॉन्स्टिट्यूशन पर ज़्यादा ध्यान दो। डिपेंड इस चीज़ पे करता है कि आपकी जो प्रिपरेशन का लेवल है वो आपका यहाँ पे क्या है। इसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं इसके आगे कि कॉलेज के अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर की प्लेसमेंट्स का भैया क्या फंडा है, क्या सीन है। तो ये मैं आपको बता दूं कि भाई देखो जो आपका ये HNLU है ना, ये आपका कहीं ना कहीं पाँचवें छठे नंबर पे आता है। ठीक है, आप ये कह सकते हो जोधपुर के बाद इसका नंबर ही आता है, कहीं ना कहीं लोग कुछ कहते हैं कि जेएनएलयू ऊपर आते ही नीचे आता है, तो वो फैक्ट है। जो टॉप फाइव आपके कॉलेज है वहाँ पे आपका प्लेसमेंट हो जाता है।
सिंपल सी बात बताऊँ, हो जाता है। अगर आप बात करते हो HNLU की, HNLU में भी ऐसा नहीं है कि नहीं होता, होता है प्लेसमेंट। ये जितना मुझे स्टूडेंट से बैकअप मतलब वो मिला है कि हर साल आपकी मान लो अगर, अ, 90 स्टूडेंट्स की बैच है तो उसमें से 3 से लेके 4 स्टूडेंट्स का प्लेसमेंट यहाँ पे होता है। अब वो आपका कुछ टीचिंग फील्ड में होता है, कुछ आप कह सकते हो कि कॉर्पोरेट लॉ में अगर स्टूडेंट्स हैं उनका कनेक्शन अच्छा है तो वो अपना करवा लेते हैं, लेकिन प्लेसमेंट यहाँ पे थोड़ा थोड़ा बहुत हल्का हल्का होता ज़रूर है। ये नहीं हम कह सकते कि नहीं होता है HNLU placement. 2021 के अंदर, 2022 के अंदर तो मुझे सुनाई पड़ा था कि प्लेसमेंट हुआ, तो 2023 का थोड़ा सा मैं अभी नहीं कह सकता हूँ। 21 और 22 का मैंने सुना है कि प्लेसमेंट थोड़ा बहुत यहाँ पे हुआ है, ये हो गया। अब पॉइंट यहाँ पे ये है कि उस प्लेसमेंट को पाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, that is a very important fact to be known. HNLU के अंदर क्या होता है कि जो आपका, अ, रहने का पूरा हिसाब किताब है, फैकल्टी और स्टूडेंट्स साथ ही में रहते हैं, ठीक है, एकेडमिक विंग है, उसके अलावा आपका वो सब कुछ है। आपके ऊपर है कि आप किस तरीके से जो फैकल्टी जिसका कि हमें पता है कि हाँ भाई ये जो पर्टिकुलर फैकल्टी है ये इस पर्टिकुलर, अ, लॉ फॉर्म में काम करके आई है, यहाँ पे आप उनके साथ बैठो उनके केबिन में, उनसे अपना कनेक्शन बैठाओ, उनसे अपना एक्सपीरियंस शेयर करो, उनसे कहो कि यार मेरा ये एक्सपीरियंस है इस तरीके से इस पर्टिकुलर, अ, एरिया ऑफ लॉ में, कॉर्पोरेट लॉ के अंदर में आता है, मान लो मर्जर एंड एक्विजिशन में आप अच्छे हो या फिर मान लो किसी और पर्टिकुलर उसमें आप अच्छे हो, आप उनको बताओ। उस हिसाब से अगर हो सकता है वो आपकी सीवी रिकमेंड कर दे, बहुत ही अच्छा है, आपका एक चांस बनता है। फिर उसके बाद अगर आपका मान लो सीजीपीए अच्छा है, कॉलेज के अंदर आप थोड़ा सा टॉप उसमें आते हो, साथ में आपका अगर मान लो उन स्टूडेंट्स के साथ एक अच्छा वो बैठता है कनेक्शन जो कि पहले से किसी लॉ फर्म में काम कर रहे हैं, उन्होंने अपने लॉ फर्म के उससे ब्रेक लिया, उन्होंने कहा अब हमको मास्टर्स परस्यू करना है और उसके बाद हम अपना आगे का लॉ फर्म का वो कंटिन्यू करेंगे, तो हो सकता है उन स्टूडेंट्स के साथ दोस्ती करने से भी आपका प्लेसमेंट का चांस यहाँ पे बन जाए। और ये जो चीज़ होगी ये आपकी ऑफ कैंपस होगी, मतलब यहाँ पे फिर कैंपस से लेना नहीं है, यहाँ पे कहीं ना कहीं जो, अ, प्लेसमेंट सेल होता है उससे लेना नहीं होता है, ये आपका खुद का अपना हो जाता है। लेकिन थोड़ा सा आप ये भी बात मान के चलो कि जो स्टूडेंट्स होते हैं जो कि पहले से किसी लॉ फर्म में काम कर रहे हैं, वो हमेशा, अ, एनएलएस बैंगलोर या फिर आपका हैदराबाद तक वो प्रेफर करते हैं कि हमको मिले टॉप 2 टॉप 3 तक। HNLU में थोड़ा सा वो चीज़ आपको कम देखने मिलेगी कि आपको वो क्राउड देखने मिले जो पहले से ही किसी कॉर्पोरेट फॉर्म में प्लेस है, वो आपको कम देखने यहाँ पे मिलेगी। तो आप इस बात को जान के चलो, ठीक है। यहाँ से अगर आप LL.M, अ, कर रहे हो तो आप जब ऑफ कैंपस जाओगे तो ये बात आप हमेशा मान के चल सकते हो कि ऑफ कैंपस में अगर आप HNLU का नाम लेते हो तो ऑब्वियसली आपको रिकग्निशन मिलेगा LL.M करने से यहाँ पर। साथ ही में एक अच्छा खासा एलुमनाई नेटवर्क यहाँ पे HNLU का है। हर अच्छी फर्म में, लॉ फर्म में अगर मैं बात करूँ, टॉप टीयर वालों में भी, लोअर टीयर वालों में भी है। अगर आप टीचिंग लाइन में भी बात करोगे तो वहाँ पे भी आपको अच्छा रिकग्निशन मिलेगा। अगर आप मान लो पीएचडी परस्यू करना चाहते हो या मतलब आप मान लो एज अ टीचिंग फैकल्टी कहीं पे भी पढ़ाना चाहते हो, यहाँ की डिग्री वैल्यूएबल तो है, उसकी डाउट नहीं है, बस थोड़ा सा उतना वैल्यूएबल नहीं जितना आपको टॉप 5 कॉलेजेस का या टॉप 3 कॉलेजेस का है, लेकिन हाँ इट इज़ गुड इनफ। आप यहाँ पे अगर मान लो आप पहले किसी NLU में थे, मतलब टॉप 5 NLU से अगर आप हो तो आपको यहाँ पे आने का फिर हो सकता है उतना तुक ना लगे, लेकिन मान लो आप एकदम नॉन NLU बैकग्राउंड के हो तो यहाँ पे आने का डेफिनेटली एक तुक यहाँ पे बनता है, उसमें कोई डाउट नहीं है। इसके अलावा अगर हम लोग बात करते हैं यहाँ पे फैकल्टी की, HNLU की फैकल्टी है अच्छी, ठीक है। जितना मुझे स्टूडेंट्स ने फीडबैक दिया वो ये है कि यहाँ पे एक अच्छा बैलेंस है between ad hoc faculty and आपकी परमानेंट फैकल्टी। और जब से यहाँ पे नए वीसी आए हैं, यहाँ पे 2021-22 के आसपास में जब से नए वीसी आए, थोड़ा सा जो चीज़ है स्ट्रिक्टनेस यहाँ पे कॉलेज की बढ़ी है। यहाँ पे जो आपके टीचर्स हैं उनको परमानेंट थोड़ा सा किया गया है और आपका जो एडहॉक है उनको थोड़ा सा यहाँ पे जो नंबर ऑफ एडहॉक्स है उनको थोड़ा कम किया गया, तो उस वजह से फैकल्टी की जो क्वालिटी है वो इंक्रीज हुई है, प्लस एडमिनिस्ट्रेशन की जो क्वालिटी है वो भी इंक्रीज हुई है। जो आपका प्लेसमेंट सेल है, चाहे एडमिनिस्ट्रेशन है, चाहे जो कुछ भी है, उसके अंदर एक थोड़ा सा अच्छा इंप्रूवमेंट यहाँ पे आया है कंपेयर टू पहले के ईयर्स में। तो आप इस चीज़ को मान के चल सकते हो कि as the time goes HNLU के अंदर ग्रोथ अच्छी है। तो अगर आप मान लो यहाँ से डिग्री लेके जाते हो तो आप इस बात को ये समझ सकते हो कि हाँ ये डिग्री आगे चल के आपको हो सकता है वैल्यू प्रोवाइड करे इन फ्यूचर ऑल्सो। फैकल्टी के ऊपर फिर आते हैं, फैकल्टी यहाँ पे हर तरीके की है। कुछ फैकल्टी ऐसी आपको मिलेगी जो कि आपको मतलब आप जाओगे एग्जाम में लिखोगे आपको नंबर मिल जाएगा। कुछ फैकल्टी नंबर देने में थोड़ी सी हो सकता है स्ट्रिक्टनेस करे, हो सकता है आपको देखना पड़े कि भाई मुझे पढ़ाई करनी है वो करनी है। क्लासेस को लेकर थोड़ा सा यहाँ पे स्ट्रिक्टनेस रहती है। अटेंडेंस यहाँ पे मैंडेटरी होती है सेवेंटी फाइव एट्टी परसेंट यहाँ पे अटेंडेंस आपको लानी ही लानी है, उसके बिना काम नहीं चलेगा। तो ये मत सोच के चलना कि भाई मैं अटेंडेंस नहीं वो करूँगा, बाकी प्रॉक्सी और वो सब चीज़ें जो होती हैं वो अपना आप देख अपना समझ सकते हो। जुडिशरी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप मान लो यहाँ पे तैयारी करने आ रहे हो तो मैं कहूँगा कि हाँ जगह अच्छी है, बट वही है कि करिकुलम जो कि थोड़ा सा हार्ड है, जुडिशरी की तैयारी उन स्टूडेंट्स के लिए थोड़ा सा कठिन पड़ेगा जिनको कि कंसंट्रेशन की थोड़ी सी प्रॉब्लम है, या फिर मान लो अगर आप किसी कोचिंग में एनरोल्ड हो, अगर आप अपना टाइम बैलेंस कर पा रहे हो कोचिंग और अपने कॉलेज के काम में, क्लासेस में, तो इट इज़ पॉसिबल कि हाँ भाई अपना आप अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू रख के चलो, उसमें दिक्कत नहीं है। लेकिन मैं कहूँगा कि हाँ, और एक चीज़ और भी है, अगर मैं आगे इसकी बात करूँ थोड़ा सा कैंपस लाइफ के बारे में, कैंपस के बारे में और बाकी चीज़ों के बारे में, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पार्ट है वीडियो का। ये मान के चलो कि ये जो आपका कॉलेज है ना, ये आपका Raipur से करीब 27 से लेकर 28 किलोमीटर दूर है, कुछ हो सकता है 24 किलोमीटर भी आप बोल सकते हो। होता क्या है कि Raipur है, उसके अंदर आपका जो भी मेन आपका आ, आ, ट्रेन स्टेशन है, वहाँ से ये आपका अगर कॉलेज की आप बात करते हो तो थोड़ा सा ये बाहर में पड़ता है, तो आपको यहाँ पे मेन उससे आने के लिए आपको रेड बसेस जो है मिल जाएंगी, रेड बस मिल जाएगी, आप उसको पकड़ के अपना आ सकते हो, बीस तीस चालीस रुपये में आपको वो मिल जाएगा। और अगर मान लो थोड़ा रात में मान लो ट्रैवल करना चाहते हो दस बजे के बाद ग्यारह बारह एक बजे अगर मान लो कैंपस आप जा रहे हो, ठीक है, तो आपको जो टैक्सी वगैरह है या ऑटो वगैरह वो रिजर्व करके जाना पड़ेगा, जो थोड़ा सा महंगा पड़ेगा। तो कनेक्शन का थोड़ा सा हल्का कह सकते हो इशू यहाँ पे आएगा from the main Raipur city. बाकी ये जो कॉलेज है इसके चारों ओर थोड़ा सा एग्रीकल्चरल प्लस अब डेवलपमेंट यहाँ पे अच्छा खासा हो रहा है, ठीक है। तो आपको ऐसा नहीं है कि मान लो रात में अगर मैं कैंपस लाइफ की बात अगर मैं आप कर देता हूँ, जो आपके हॉस्टल्स हैं काफ़ी अच्छे हैं, उनमें कोई डाउट नहीं, काफ़ी मतलब अच्छे तरीके से उनको वो किया गया है। जो आपका एकेडमिक विंग है जहाँ पे पढ़ाई वढ़ाई होती है, लाइब्रेरी वगैरह, वो काफ़ी अच्छी है आपकी। यहाँ पर आपको वहाँ पे किसी चीज़ की कमी नहीं होगी, ये सोचने का आपको जरूरत नहीं पड़ी, प्रॉपर HNLU आपका ये है। अगर आप बात करते हो पूरे में सेंट्रलाइज्ड एसी सब कुछ बढ़िया है, हॉस्टल वगैरह में वो चीज़ नहीं होगी। साथ में अगर हॉस्टल लाइफ की भी बात करोगे तो हॉस्टल लाइफ में मज़ा आपको बहुत आएगा, ये आप कह सकते हो। स्ट्रिक्टनेस थोड़ी सी है कि हाँ भाई इतने टाइम तक ही आप जो है आपका आउट रहेगा, फिर आपको वापस कॉलेज में अपना आना है। फिर अगर खाने पीने की बात है तो मेस का खाना यहाँ पे ठीक ठाक है, अच्छा भी है, थोड़ा सा कभी कभी हो सकता है ख़राब खाना मिले। तो यहाँ पे आप ये कह सकते हो कि हाईवे जो है आपका ये, जो कि यहाँ पे आपको कई सारे ढाबे मिल जाएंगे, तो वहाँ से आप चाहो तो खाना मंगवा सकते हो, अपना खा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बाहर से खाना जाता है। जो आपका हॉस्टल है वो आपके मेन बिल्डिंग से करीब 400-500 मीटर की दूरी पे है, तो वो अपना आप मैनेज कर सकते हो, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। और इसके अलावा यहाँ पे कन्वीनियंस स्टोर है, दो तीन चीज़ें यहाँ पे हैं, ऐसा मतलब एकदम आपसा आपको नहीं लगेगा कि आप भीड़ में आ गए हो, हर चीज़ वहाँ पे आपको अवेलेबल मिल जाएगी। तो the life is quite good. बस ये है कि थोड़ा सा कॉलेज जो एरिया है थोड़ा सन्नाटे में है, तो अगर आप रात में भैया सैर करने निकल रहे हो तो उतना फिर वहाँ पे रीजनेबल बात नहीं होगी। इसके अलावा अगर बात करते हो आप फेस्ट के बारे में, तो HNLU का जो एक बहुत ही अच्छी बात है, यहाँ पे जो आपके फेस्ट वगैरह होते हैं उनमें काफ़ी अच्छी रौनक होती है। कल्चरल इवेंट्स जो होते हैं, जो कोलैबोरेशन होता है, वो काफ़ी बढ़िया है। कैंपस लाइफ आप इंजॉय HNLU के अंदर करोगे बहुत बढ़िया से, ये आपको मैं कह सकता हूँ। बहुत ही बढ़िया यहाँ का रहता है, एटमॉस्फेयर काफ़ी अच्छा है, कल्चर काफ़ी अच्छा है, इस मामले में तो मैं कहूँगा इसको काफ़ी बढ़िया कॉलेज है। और कहीं ना कहीं देखा जाए तो अगर आप LL.M करने के पॉइंट ऑफ व्यू से आ रहे हो, टीचिंग लाइन में जाने के लिए इस कॉलेज के अंदर मैं कहूँगा हाँ बढ़िया है। प्लेसमेंट्स के लिए भी आप कहोगे हाँ दो तीन चार स्टूडेंट्स का प्लेसमेंट हो जाता है, कोई वैसा वो नहीं है। मेजॉरिटी स्टूडेंट्स का जो है फिर अगर प्लेसमेंट आपको चाहिए तो आपको ऑफ कैंपस ही देखना पड़ेगा, किसी स्टूडेंट के थ्रू या फिर किसी फैकल्टी के थ्रू अपना थोड़ा सा पॉलिश करके। उसके अलावा आप बात करते हो कॉलेज की डिग्री की वैल्यू डेफिनेटली है। अगर आप किसी अच्छी जगह जाते हो जहाँ पे आप बोल रहे हो कि भाई मैं इस पर्टिकुलर कॉलेज से अपना LL.M करके आया हूँ, आपको रिस्पेक्ट तो मिलेगी, बस टॉप फाइव जितनी नहीं मिलेगी, ये आप मान के चल सकते हो। कैंपस लाइफ का जितना मैंने आपको एक्सप्लेन करना था, जितना चीज़ें थी वो मैंने आपको बताई कि ये, ये ऐसे होता है, सिटी से थोड़ा सा दूर में ये कॉलेज आपको पड़ेगा। और एक चीज़ ये भी है कि यहाँ पे गर्मी जो है ना वो पड़ती है अच्छी वाली, मतलब Raipur को लेके जो फीडबैक मुझे मिला वो ये है कि यहाँ पे या तो गर्मी पड़ती है या फिर कम गर्मी पड़ती है। तो यहाँ की जो गर्मी है वो थोड़ी सी चुभने वाली होती है, जैसे आप पहाड़ों पर अगर आप जा रहे हो तो आप डायरेक्टली हीट आपके मुंह पे पड़ रही है, वो वाली थोड़ी सी गर्मी यहाँ की है उस तरीके की। तो आप उस चीज़ को एक्सपेक्ट करके चलना कि गर्मी यहाँ पे आपको ठीक ठाक मिलेगी। वैसे ब्लेजर तो जो आपका वेदर है थोड़ा सा प्लेजेंट रहता है, बट गर्मी थोड़ी सी यहाँ पे होती है, तो उस चीज़ को आप मान के चल सकते हो। बाकी जुडिशरी की अपनी तैयारी के पॉइंट ऑफ व्यू से आ रहे हो, अगर आप टाइम मैनेजमेंट में अच्छे हो, आपको लगता है कि आप कॉलेज के साथ उसको मैनेज कर लोगे, अटेंडेंस भी सब कर लोगे, आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अपार्ट फ्रॉम दैट अगर आप एक कंपैरेटिव स्टडी मेरे से पूछो तो डिपेंडिंग अपॉन आपकी जियोग्राफिकल लोकेशन और इस चीज़ के ऊपर कि आपको स्पेशलाइजेशन कौन सी चाहिए, आप GNLU, HNLU और आपका जो RGNLU Patiala है, इसमें मैं कहूँ तो GNLU और हिदायतुल्लाह कहीं ना कहीं फर्स्ट या सेकंड प्लेस में मैं कहूँगा कि वो टाई है। H R G N L U का मैं उतना बेटर नहीं कहूँगा, बट इन दोनों कॉलेजेस का मैं कहूँगा कि हाँ कहीं ना कहीं बराबरी है। आप आइदर ऑफ द टू में जा सकते हो मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से, मैं अगर ये आपको कहूँगा जो मेरी रिकमेंडेशन आपको रहेगी। अपार्ट फ्रॉम दैट अगर आपको मान लो इस पर्टिकुलर कॉलेज से जुड़े हुए कोई क्वेश्चन से कोई डाउट्स है, आप डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हो। मैं पूरी कोशिश करूँगा यहाँ पे उन क्वेश्चंस को आंसर करने की। फिर अगर मैं थोड़ा सा टीचिंग फैकल्टी को भी एलेबोरेट करूँ तो टीचिंग फैकल्टी काफ़ी हेल्पफुल है। अगर आपके अंदर है क्षमता पढ़ने की और आप सही में सीखना चाहते हो तो यहाँ की फैकल्टी आपकी बहुत अच्छे से हेल्प करेगी। आईपीआर का भी इवन जो स्टूडेंट्स थे वो बोल रहे थे कि आईपीआर यहाँ पे काफ़ी अच्छा है, फैकल्टी काफ़ी अच्छी है। जो आपके वाइस चांसलर भी आए शायद वो आईपीआर फील्ड से जुड़े हुए, जितना मुझे को फीडबैक मिला उस हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ, आईपीआर फील्ड से जुड़े हुए हैं तो काफ़ी वो भी अच्छी चीज़ है। यहाँ की फैकल्टी काफ़ी बढ़िया है, आपको उसकी कोई दिक्कत नहीं होगी। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट अगर मान लो कुछ भी चीज़ तो आप मुझे बता ही सकते हो। I wish you the very very best of luck for your success. Bye.